लाइब 22 है ना 23 क्या पढ़ेंगे हम लोग प्रतिसत्थ क्या पढ़ेंगे प्रतिसत्थ सभी साथ ही जल्दी जल्दी कमेंट करके बताईए कि आप जूड़ गए हैं हमें कुछ जनाई नहीं पढ़ रहा है कि यह लेड़ फाइस समेश्टर है ना आईए पिछली क्लास में बहुत से चीजें पढ़ा था कि मुझे यह बताईए कि चार बटा पांच वो प्रतिसत में अगर बदलें तो कितना आएगा इसका मान जरा कोसिस करके बताईए मारकर में थोड़ी से इंक डालते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं नोटिपिकेशन तो यूटूब दिया होगा हमें नोटिपिकेशन का थोड़ा सा प्रभाव का मालूम चल रहा है कि उसको किनारे जाने देते हैं जल्दी से आप जबाब दीजिए सौसल साख्या विमलेस राज और समरीन नुमानी निहा पर्मा आसीज सिंग सपना राठोर और चंद्रेस ठीक है बहुत अच्छे सपना जी का कमेंट्स सबसे पहले आया है कुछ लोग मुह में घी जमा के वैटे हैं दही जी से बोलते हैं तो भाई वह लोग भी थोड़ा सा बोले मुह से बतलब मुह से भले ना बोले लेकिन कमेंट्स तो करें जो महेंदी लगा के बैठें वो ने करेंगे ठीक है आओ चलो चार बटा पांच को परसेंट में बदलना है आई ये बात करते हैं अकांचा गंगवार अनुपा मौर्या तोनी गुपता ठीक है कोई 80 परसेंट बता रहा है अमित सिंग ये दूसरे गराह से आया इनका 20 परस अचली कलास में हमने परसेंटेज के बारे में बात किया था आपका अध्या साथ सुरू हो चुका था लेकिन आज हम इसको फिर से स्टार्ट करेंगे सुरू से एक्चुली क्या है कि एक नया ध्याय है तो जो भी इस क्लास में जुड़ेंगे उन्हें थोड़ा सा अच्छा अनुभव होगा कि हाँ वो सुरू से पढ़ना है तो साथियों जैसा कि इसको मैंने पूछा इसका मैं जबाब बता देता हूं फिर मैं आपको सुरू से ले करना है तो हमेशा सौ से गुड़ा करते हैं याद रखिए बस पांच से काट दीजिए पांच दूना दस किया आएगा 80 परसेंट इसका करेक्ट आंसर है 80 परसेंट जो लोग कुछ आउर बता रहे थे उनका गलत है जैसे पूजा कनोजिया का गलत है अमित सिंह का भी गलत पर्सेंटेज का चिन्ह नहीं लगा रहा उसका भी गलत है जो ऐसे सिर्फ असी लिख दिया ना उसका भी गलत है जैसे बरात गाई है अगर प्रसेंटेज का चिन्ह जरूर लगाईं यह हो गया आई यह ठीक है अच्छा जल्दबाजी में जल्दबाजी में तो लोग बहुत कुछ कर जाते हैं आज के समय में क्या किया जाले कि कि इन बटा पांच परसेंट नहीं नहीं परसेंट नहीं इसको बताइए परसेंटे में बदल लिए पोसिस करिए चलिए हम बात करते आगे थोड़ा सा मिटाने वाला इसको ले लेते हैं त्राई करिए अभिला साजी बिल्कुल बहुत अच्छे और भी कोई भी ट्राई पूछने का उद्दे से यह होता है कि लोग थोड़ा सा एक्टिव हो जाए और जो पहले बताएगा उनका नाम भी बोला जाएगा थोड़ा यह अच्छा लगेगा नेहा बर्मा सोनी गुपता अभिलास यादो अनुपम प्रजापती एस्टडी हंड्रेट ठीक है वेरी ग तो से गुड़ा करेंगे वांच से काटेंगे वही बीस आएगा विज गया ही साथ परसेंट आएगा जिनका साथ है उनका सही है जिनका कुछ और आरा उनका गलत है आई हम बात करते हैं मुख्य मुद्दा पर वही देखो परतिसत का मतलब यही होता है प्रतिधन सत यहनी परतिसत हमेशा सव पर निकाला जाता है और सएकड़े पर ही क्यों निकाला जाता है यह आपको पढ़ने लायक अभी नहीं है आप कोई PhD नहीं कर रहे हैं कोई बहुत हाई-लेबल की पढ़ाई कर नहीं रहे हैं हम इसके ऊपर बात नहीं करने वाले हम यहीं से बात करेंगे कि इसको percentage को 100 पर ही निकाला जाता है ठीक है जैसे उधारण के लिए अगर मैंने कहा कि 100 का 12% तो बताओ कितना होगा कितना होगा कि को का 12% तो 12 ही होगा इसको याद रखना है बस ठीक है और मैंने कहा कि 100 का कि 8% तो कितना होगा बाई बोलो इस दो का 75 पर्फेंट तो कितना होगा कि अश्यची पहला जबाब आया है सपना राठोर का और आसी ठाकूर गलत है बच्चा तुम्हारा तो दूसरे नंबर पर हो लेकिंग गलत चीख तो का 71% कितना होगा ठीक है अनिल कुमार परजापती एस्टड़ी देखे सीधा सा फंडा यह है 100 पे जितना भी परसेंट बोलेंगे उसका मान उतना ही होगा सो का 12 परसेंट 12 7 परसेंट 7 75 परसेंट 75 परसेंट 71 तो कहोगे फिर इसका मतलब का है फिर बता काहे रहो बता रहा हूं मैं यह बताना चाहता हूं कि जो परतिसत है वह हमेशा तो पर ही निकाला जाता है ठीक है अब इसी करम में अगर हम थोड़ा सा आपको और आगे ले चलें अभी कोई रूल नहीं बता रहें अभी हम सिर्फ और सिर्फ आपको बेसिक बता रहे हैं कि आप बेसिक कैसे समझेंगे उनका वाश्तों में फंडा क्या है वह बाकि मैं अभी माध के रूल की बात नहीं कर रहा हूँ अभी रूल की बात करेंगे बात में थोड़़ास सब्र बना के रखिएगा और और दुआएं करते रहिएगा क्योंकि दो देन से तवियत बड़ी गड़वर थी उमीद नहीं थी कि आज कलास चलेगी लेकिन आप सभी लाखों साथियों की इतनी बड़ी दुआएं न कि हम राज के पास सभी खीच लाएंगे यह जाने नहीं देंगे अभी तो कलास बाकी ह आजा यह चलिए इसमें अगर हम बात करें कि 200 का 12 तो भाईया कितना होगा पते यह 200 का 12 कितना होगा लीपी का जी बिल्कुल टीटी में काम आएगा टीटी के लिए संजी उनी बूटी है किती का कोई बी एक्जाम है किसी विराज्यका आचाय जेट है यूपी टैट है एचट है डी टैट है कोई जिए कई कभी एच नि के लिए बहुंसी को राज्यास्थान में रीट बोलते हैं पिल्कुल जब आप सही है ए चाचा लोग कुछ लोग परसेंटेज लगा के उत्तर दे रहे हैं भाईया इसा ना करो ना ना इसका अंसर 24 आएगा सही है लेकिन सीवम जी परतिसत में नहीं आएगा आरे थोड़ा सबुद्धी लगाओ अगर परसेंटेज का मान पूछा है कि अगर साधी में गए हो बराती में दुलाहा को मुकुट और उसका थोड़ा सालक होना चाहिए ना पनावट तब तो मालूम चलेगा यह बाकी सब बराती है और यह का कर रहे हैं यह सब के लगा दिये वैसे अब बताओ अब मुकुट लगा लिए सब ड्रेस पहिन लिए वाला इतने लोग गए हैं तो फिर पहिचान कहां रहे गई उत्तर में और कुष्टन में तो अंतर रखो न यहां पर तो पर्सेंट लगा है न उत्तर में ऐसे सिंपल में रहेगा पर्सेंट नहीं लगे इसका आंसर 24 आएगा क्योंकि इसमें दो बार सो सामिल है लेकिन यह कि अपोजिट में तो वहां गलत हो जाता है कि यह लोग कंफ्यूज करने इसलिए बता रहा हूं एको सुनो कि इससे अगर मैं बोलूं क्या बोलूं फिर लंबा हो जाएगा अभी बात में समझ में आगा देखते जाओ भी आएगा चलो ठीक है जो सो का बारा पर्सेंट चौबिस कैसे हुआ इनको बहुत बेसिक सीखना है मैं उनके लिए पढ़ा रहा हूं अपी जिनको यह सब आ रहा है उनसे निभेदन है थ उतना ही होगा उसी करम में हमने 200 का पूछ लिया तो भाईया 200 का इफ लिए 24 आ गया क्योंकि इसमें 100 धन 100 है अजकल तो 200 की भी नोट आ गयी है तो 200 की नोट में खुला कराए लो तो 100-100 की मिल जाएगी ना मिल जाएगी ना तो जब 100 में बारा परसेंट बारा था तो 200 में तो बारा धन बारा कर सकते हो ना 24 आएगा ना यह पिना किसी नियम के अभी मैंने कोई नियम नहीं बताया है समझने के लिए ठीक है समझ में आया ना राधा दे भी आया समझ में सबको समझ में आया आईए आगे बढ़ते हैं ठीक है अब 100 का 75% मैंने पूछा था भईया यह बताओ सभी कि 300 का 75% फिर कितना होगा चलो बिना किसी नियम के बताना है कि 300 का 75% सबसे पहले कौन बताये योगे सिंघ्ञ अनूपा मौर्या पताईए 300 का में 75% कुछ लोग बोलते हैं मैं आपने आपको नहीं बदल सकता हूं क्योंकि हमारी पहचान है हमारी इससे वजह से कि इसलिए हमें जैसे जानते हो ऐसे जानते रहो अच्छा है इसका सबसे पहला जबाब आया है वह है सपना राठोर का बाई सपना जी बहुत अच्छे बदाई हो आपको और नभीन जी का भी दूसरे पर है तीपका ने तीसरे नंबर पर पताया है लेकिन इनका भी बहुत अच्छा है वेरी गूट आप लोग इसको जानते हैं इसमें अभी कोई भी नियम नहीं लगा है अभी हमने कोई रूल नहीं लगाया इसमें मैत का फिर्फ और फिर्फ यह उनके लिए है जिनको मैत में कुछ नहीं आता वाई सीधी सी बात है तो का 75% 75 होता है आपको याद है हमने पूछा 300 का 75% तो एक सो का 75% का मान 75 है तुम्हें यादी है पहले से कुछ लोग तो रट लेते हैं तो इसका मान क्या 75 है इसका 75 है इसका 75 है जोड़ लो जिनको यह जोड़ना नहीं आ रहा ना उनके लिए एक आइडिया बताऊं को बढ़िए 300 तो था ही मैं पचीस है पचीस तो कम है ना यानि 75 कम है कुल मिलाके 75 घटा दो 300 में से 220 आएगा लेकिन यह गणित थोड़ा उपर से उड़ रही होगी कहेंगे यह कईसे काम करेगा हर जगा अब मैं रूल पे चल रहा हूं अब जिनको नहीं समझ में उनको भी आ जाए अब नियम पे चल रहा हूं ठीक है नियम पे चल रहा हूं सब समझ में आ जाएगा बिल्कुल टेंसन मत लेना आप तो सब आएगा आएगा आए नियम पे चलते तो यहाँ पर दो चीजे मैं लि के लिए पर्तिसत का मान के लिए ठीक है क्या करेंगे तो से हाग करते हैं ठीक है इसे लिख लीजिए चाहे बहुत बड़ी बात नहीं है दूसरा कि संख्या को कि पर्तिसत में बदलने के लिए कि में बदलने के लिए तो से गुड़ा करते हैं ठीक है ये तो बातें आपको याद रखनी है पस इनकी सारी बिमारी दूर हो जाएगी कि आज इस कलास में हम पर्सेंटेज को फिर से इसलिए पढ़ा रहे हैं कि सब क्लियर हो जाए देखिए कभी अपने आपको ओबर कांफिडेंस में मत रखना कि मुझे सब आता है क्योंकि परिक्षा में वही फेल होता जिसको सब आता है वही फेल होता जिसको सब आता है तो से पुड़ा करते हैं अब कोई माई का लाल नहीं जो इसको गलत काड़ दे आओ देखो कईसे समझो कईसी है ठीक है सिया कश्यप चीटेट यूपिटेट सूपर्टेट के लिए आपका PVR study में हम कौन सा बैच लें की बेसिक मैथ है इस समय 585 में है या कश्यप नीचे नंबर चल रहे हैं उन पर स्था इंक्वारी कर यह निबेदन है नीचे लोगवर चल रहे हैं उन पर इसका उधारण देखिए जैसे अगर मैंने कहा कि साथ बटा पांच को तिससत में बदल लिए दोनमें अंतर समझे ना बस कि हम इनको जल्दी जल्दी खतम कर रहें अब इसमें ज्यादा देर लवाने वाले नहीं है कि तबियत बहुत अच्छी है आप लोगों की दुआएं बहुत काम की हैं किसी भी डाक्टर से कई गुना आगे मैंने कोई दवाई नहीं खाई आप लोगों को बता दें दो दिन त बहुत जादा हो रहा है तब उसके बाद कुछ नहीं खाई आए देखिए 60% का मान मैंने बताया कि 100 से भाग करेंगे आए इसको 100 से भाग करते हैं यह कि दो से काट दीजिए दो त्याइंचा दो पंचे दस तीन बटा पांच इसका अंसर आएगा तीन बटा पांच इसको आप फिर यह ला सकते हो बोलो कितने लोग कर लेंगे अगर तीन बटा पांच को परसेंटेज में बदलना हो तो फिर से 60% आएगा की नहीं बोल यह क्या मुसीवत है कोई पकड़ के तो रखा नहीं फिर यह पान फाइब को यू कैन चेंज इन परसेंटेज सब्सक्राइब कर लेते हैं आई यह साथ बटा पांच को परसेंट में बदल लिए मैंने लिखा है कि इनको सौसे गुडा करेंगे तो कर लीजिए यह काट देजिए पांच दूना दस पाड़ा वाड़ा तो इतना तो आपको आना ही चाहिए लेकिन एक चीज याद रखना यहाँ परसेंटेज का चिन बूलकर भी नहीं लगाना इहां पर परसेंटेज का चिन बूलकर भी नहीं लगाना गलत हो जाये तब कुछ करने एक बार माटी हो जाएगा यह बात याद रखना इस तो दुलाद दुलाहिन वाली कहानी बताया थे ना उसी को याद कर ले न वस आ जाएगा चलो सभी को समझ मैं आज जल्दी से सेशन को लाइक करिए अब तुरंद करिए अब मैं इसके आगे बोलने वाला नहीं हूं अब यह समझ लीजिए ना आपकी लिए मैं क्या क्या करता हूं इतनी कुर्बानी देता हूं एक बार शुरूरे में बताया था कि गल्फेंट पहले ही न कि बात में बताएंगे बीच बीच में बताते रहेंगे चलिए इसको लिखिए अभी बहुत से ऐसे भी साथी है जिन्होंने नहीं किया लाइक कलास को दोनी आदो ठीक है अंसू और कोई एनिवन चले फिर आगे बढ़े चलिए ठीक है परी गुट बहुत अच्छे इसको मैं मिटाता हूं 60% का मान इस तरह के सारे कोईश्चन आप लोग कर लेंगे अब मैं दूसरा नया तरीके का कोईश्चन दू न आगे बढ़ू इसको टॉपिक खतम करा जाये न इस पर बाद में एक्सरसाइज होता रहेगा इक्सरसाइज होता रहेगा बाद में आग इसका मान बताएज। सब्सक्राइज यह इसका मान बताईज 20 और इमें का मान मतई ऐसा पूजा कनो जिया न और को पूछरेयेंगे दूलहां तो नहीं नराज है ना थे सब्सक्राइज अभी नराज नहीं बहुत खुस हो गया चलो ठीका मिटाते हैं है तो अब आगे क्या करना है अब हम आगे बढ़ेंगे कि पढ़ना क्या क्या है यह हो गया टन इस टॉपिक को हटाओ आप लोग ट्राई करते हो भई रंजना सिंग मिताली सिंग सुपरिया त्रिपाठी बेद दंग एक मिनट देखने दो भाई नहीं नाम भी गलत पढ़ लेंगे इनका नाम थोड़ा अब इंडियन हुए करके अच्छा आप साउथ इंडियन है इसलिए ने नाम नहीं ले रहें नहीं सौरी मैं सबका नाम बोलता हूं हमारे लिए इस्ट बेस्ट नार्थ साउथ सा बराबर है भारत वासी जितने भी एना वे घर के भारत एक घर है चल यह बात करते हैं आगे तो यह को कुछ गडबर ना हो जाए आपका नामें ले लों का हो फिर इसको बंद के के पैंक दें उधार ना पढ़ाएं नामें ले सबका आपकी इच्छा जैसिए हमारा का जाता है नामें बोलें बैठके हम तो भाया यह हो गया आपका दो टॉपिक भिन को परतिस्ट में बदलना यह हो गया परतिसत को भिन में बदलना यह भी हो गया अब हम पढ़ेंगे दस अमलों को परतिस्ट में बदलना अब टॉपिक यह होगा पहला क्या था अब तक हम लोगों ने पढ़ा भिन को परसेंट में बदलना उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा क्या पढ़ा भाई दुक मिन्जो लिखने दो 32 को भिन्न में बदलना ये दोनों पढ़ लिया ना ये दोनों पढ़ लिया अब हम पढ़ेंगे दस अमलों को 32 में बदलना जड़ा हमल के बताना पूछता हूँ ठीक है पताईए 0.25 को परसेंट में बदलिये चलिए ट्राइए करिए ट्रेडी 0.25 को परसेंटेज में बदलिये जो आपके डीलेड में है मैं वही टॉपिक बताऊंगा बस चल्दी करिए फटा-फट नाम हम नहीं बोलूँगा पूसिस हमेशा करते रहिए आईए यह टॉपिक के बाद क्या पढ़ना है यह टॉपिक के बाद ज्यादा कुछ बचा है नहीं बस इतने था ही आपके किताब में देखिए साथियों इसमें बहुत ही सिंपल सा तरीका है समझिए इसमें दसमलो भी लगा है और परसेंटेज में भी बदलना है तो इसमें दो बीमारी है पहले करेंगे दोनों की दवाई कि देटेंगे नों की कि रहे गदना रोगि को बचाना रोगाना रोग को भागाना है वह साथ मैं एक क्या दास्वसाण लोहता वारिवी पर हैंगे नहीं स्п令ुफ है इसलिए हम हूं से भाग करेंगे सामला जोग अ गया वैं क्योंकि हमें parcentage में बदलना था और percentage में बदलने के लिए हमने पढ़ा था कि 10 गुड़ा करना व e गुड़ा करना है अब ये क्या इससे कोई मतलब यह जो भी है हमें इसक हो सौ से गुड़ा करना है दो ya आपस में 20 से 20 कैंसिल 25 पर फेंटेज आया कि अधा कितना आसान कि अधा बहुत मजा अंदर से कि नहीं है तो जीरो पॉइंट पाच को पर फेंटेज में बदल लिए अधा ये वन पॉइंट तू फाइब को पर फेंटेज में बदल लिए असनिया जी बताईए विताली सिंग कि कुछ लोगों का नाम बोल रहे हैं कुछ लोग नरहाज हो रहे हैं मैं सबका कमेंट देख रहा हूं बहुत से साथ हमारे साथ जूड़े हैं चलो आगे बढ़ते हैं हो गया इतना तो इसे लिख लिजिए ये टॉपिक खतम करते हैं आगे बढ़ाते हैं वैसे ये टॉपिक भी मैं लगबख खतमें कर चुका था कुश्चन सुनिएगा ध्यान से जो मैं बोल रहा हूं ध्यान से सुनिएगा पैरा कि मनोज के बगीचे में कि बारासोपेड़ है मनोज के बगीचे में वारासो और बाराहजार सिधा फिजा लिख लो और फिदा पार यह प्री है कि पढ़े लिखा है तरी के इतना है बारा सो है जिसमें से 35% आम के हैं बाकि सेज बचे हुए जो अन्य फलों के पेड़ हैं वो मानलो अमरूद के हैं ठीक है अमरूद के हैं तो यह बताओ भाया अमरूद के कितने पेड़ हैं कोई बता लेगा एक फलाने हैं अरे तुम भी मेंसे किसी को लेलो सुपरिय तिरपाठी को मानलो इनके वगीचा है और इनके वगीचा में 1200 पेड़ हैं कितने पेड़ हैं 1200 मतलब काफी हाई भी वगीचा बड़ाफ जिसमें से 35% मैंगो मतलब आम फलों का राजा वाकी अमरूद है अमरूद मत कितने आमरूद के पेड़ हैं कि अरे कुछ तो बोलो कि अपना राठोर कह रही कि 540 और नेहा बर्मा 420 देखिए कुछ लोग आई से भी है ना इसमें जिनको यहीं नहीं पता किसमें करना क्या है उनका मतलब यह है कि हम इसका बारां तो का 35% बताया दें उत्तर हो जाएग नहीं आई से करके आई से करके तो आई से खीचना है आई यह बताते हैं चलिए देखिए सीधा सा बात है 1200 का पहले 35% निकालेंगे और जितना आएगा ना उसको 1200 से घटा देंगे फिर जितना बचेगा ना वह अम्रूद का पेड़ है क्योंकि 35% जो आएगा वो तो आम वाला होगा इसको मैं करके बताऊंगा आई यह सुनिए तो 1200 35% का मतलब ऐसे बढ़ा चुका हूं कि दो जीरो से दो जीरो कैंसिल बारा का 35 में गुड़ा हो जायेगा बारा पंचे साथ हांसिल कितना आ गया च्छे और बारा तियाही 36 36 42 420 कुछ लोग इसी को उत्तर बता रहे थे अरे बैया चाचा दिदी अंकल अंटी का है यह आम का पेड़ है 420 क्या है यह आम का पेड़ है लेकिन इसमें से 420 घटा लीजिए तो जो बचेगा वो अमरूद का पेड़ होगा वही सीधी सी बात है हमें घटाना नहीं आता थोड़ा जुगार सीख लीजिए माल लेते कि सन्योग बस अगर यह 400 होता तो 800 लेकिन 200 कम है तो 700 कितना होगा असी होगा तो 700 होगा ना तो 700 हो गया बस यह 700 क्या है क्या मरूद का पेड़ है क्या है अमरूद का पेड़ है चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं इस तरह कि आप लोग कर लेंगे अच्छा एक बात बताईए अगर इसी में ऐसा कह दिया जाता ऐसा कह दिया जाता इसमें से 35 परसेंट तो मैंगो है और इसमें 10 परफेंट जो है वो केला है बनाना तब बताऊं अमरूद कितना है अब बताऊ कौन बता लेगा सबसे पहले पूजा कनो जिया थोड़ा पानी वानी डालो खोपड़ी पर ठंडा हो जाएगा अगर 35 परसेंट मैंगो और 10 परसेंट बनाना है तो अमरूद कितना होगा कि इसमें थोड़ा सा और दिमाग लगाना पड़े बस थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा से ही तो बहुत हो जाता है चलिए लगाईए कि अधाई सीदी सी बात है 35 परसेंट 35 परसेंट और फिर 10 परसेंट बनाना है इसका 10 परसेंट निकाल लो न 780 का हमारे समस्य तो ऐसे भी हो सकता है न चाहे तो सीदा फीदा 45 परसेंट निकाल लो उसका 1200 का चाहे तो 45 परसेंट निकाल लो और चाहे तो 780 से 10 परसेंट और कम कर लो अब इसमें ये तो नहीं कुछा होता तो कुछ और करते हैं कि हमें सिर्फ अमरूदगा निकालना है तो क्या करेंगे टोटल में से 10 परसंट गटाए दौर भी कर लो कि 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 आगे बढ़ते हैं फिर कि नहीं समझ में आया है अब को आया हो गया एक टापिक जो कि नस्ट के खुश outta के परिक्षा में आ सकते हैं और कि कि सिद्धन का दस परसंट का मान 50 रूपया है तो ज़्यां आप सो द्रहक हमारे पास मैं बताओ भडाई कितना रूपया है रुक हो जो देखने दो 10% का मान 50 रूपया है तो बताओ वो कितना रूपया है जिसका 50 रूपया 10% पताओ ये अकांचा गंगवार समरीन जी पताओ जबाब दीजिए फटा फट किसी धन के 10% का मान 50 रूपया है तो वो धन कितना रूपया है भई कि इनको मैं मिटा दे रहा हूं जो जो मैंने पढ़ाया सब मिटा दे रहा हूं कोई देखने नपाए चलो जिनको देखना ही है थोड़ा वीडियो पीछे करके देख लेगा इसमें परसेंटेज में नहीं आएगा अंसर पहली बात तो यह कुछ ऐसे भी हैं जिनका बुद्ध वतलब इनको कहीं जाना है तो यह नहीं पता मेइद में जा रहे हैं कि अधरी में जा रहे हैं मैय चले जाओ लोग सोका रहेंब तुम्हें क्या करेंगे पूजा करेंगे यह तुमको लटियांगे तो उत्तर में पहले यह तो देखो बताना क्या है कि 10 परसेंट का मान 50 है कोई ऐसी रासी है कोई ऐसा एमाउंट है जिसका 10 परसेंट का मान 50 है कि तो वो कि अमाउंट नंब कितना है 3 बाता रहा को बता रहा को नहीं परसेंट बता रहा है के fel ahí animale जीए कि क्या है अक्स हमने माना क्या एक्स रूपया है कि क्या करेंगे यक्स का दस पर संट आप मान लेंगे कि इतना है पचास हमें पता ही नहीं क्या था तो हमने यक्स मान लिया यह माना गया वाना और 80 क्या है यक्स रुपया है यक्स गुड़ा दस परसंटेज के चिन हटाएंगे 100 से भाग करेंगे यह 50 ऐसे ही रहेगा समझ में सही जा रहा नहीं है एक जीरो से जीरो कट दो यक्स बटा दस पराबर पचास यक्स बराबर कितना आया 500 यानि वह रासी 500 रुपया है जिसका 10 परसंट का मन पचास कुछ लोग सोच रहे होंगे ससुरा गलत वलत बताज नहीं रहा है उत्तर की जाच भी कर सकते आप इसके आंसर की जाच भी कर सकते हो यह गलत है कि सही है आओ चलो 500 का 10% निकाल लेते हैं इधर आ जाओ पांच सो का 10 पर फैंट यह सिखाया तो हूं न सब तो पांच सो गुड़ा दस पटा सो दो जीरू से 2-0 कार्ड दो फिर 50 आ गया ना मतलब आसमान से गिरे खजूर पर टक गये जो किया तो एक अंसर आया इसको ले करके फिर से कोईश्चन आ गया इसका मतलब सही था ना रंजना सिंग का चाहती हो बला कर दें यहीं अंतिम इच्छा है आपकी लिख लीजिए समझ में आया ना अच्छा एक और बताईए अब की बार हर कोई बताए चलो चलो फटापट बताओ पुई ऐसा एमाउंट है जिसके 10% का मान यह इतना है इतना इतना है इतना है इतना है इतना है यह वाई रुख जा पांसो पचास रूपया है अब बताओ तो एसा एमाउंट है वो राची ग्याद कीजिए जिसके दस परसंट का मन पांसो पचास रुपए है बंस्टन सुन लीजिए वो राजक यह ग्याद कीजिए और रुपएँ ऄदक gaatкиजिए इसका 10% मातर 10% पांसो पचास रुपया के बराबर है तो बताओ वो आखिर कितना रुपया रहोगा कि तुपरिया तिरपाठी का रहा पच्पंसव रुपया अदेहा मिसरा कभी इतना ही आ रहा है और अकांछा का भी कुछ नकल वकल कर लिया इन लोगों ने कम मिलके अज कि तुसा बठा डिया न ये केते नहीं एक प्धेण कोय में कूध गई तो सब कूध गई इंन आप ला कि यह वोल में कि यह दो सच है कि दुनिया हमेंसा भीड़ वाले राष्ते पर ही जाती ये तो सच है कि दुनिया फेल वाले रास्ते पर ही जाती है लेकिन यह बिल्कुल सच नहीं कि भीण हमेशा रही रास्ते पर जाती हो इफली अपना रास्ता खुछ चुनिए भीण वाले पर मत जाईए कि सब लोग जा रहे हैं अखिर तुम जा क्यों रहे हो यह बताओ बस कि अजकल ऐसे होता अंदौलनों में धर्न परदर्शन हो गयरा होता है जो सरकार को गाली देते हैं एक लोग गरिया रहें सब गरिया हैं कया गरिया रहे हम नहीं पता वह लोग गरिया रहे इसलिए हम गरिया थे तो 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 थोड़ा बुद्धि लगाई है अपने पास से भी इतमें हम सपोर्ट नहीं कर रहें किसी का बिरोध कर रहें बात बता रहें हाँ तो दस परसेंट का मांन 550 है तो वह amount क्या है हमें नहीं पता हमने मान लिया कि वह ए है ठीक है तो एक दस पर्सेंट निकालना है तो एक दस पर्सेंट कितना है पच पानसो पचास है दिख्या है हमने मान लिया उरासी ए है तो ए यह दस नीचे सो रही जा रहा नहीं है एक जीरो से जीरो कड दिया यह यह वटा दस पराबर यह पांसो पचास कि यह पराबर कि पांसो पचास तो था ही तिर्षा गुड़ा हो जाएगा इतना तो आप जानबे रहे हो इतना तो जानते हों अ अगे बढ़ें चलिए तो यह सब चीज आप लोग कर लेंगे किसी गाओं की जन संक्या 5000 से बढ़ करके पच्छपंस हो जाती है तो जन संक्या में कितने परसेंटेज की ब्रिद्धी हुई तो बताइए यह कौन सी मुसीबत आई कि बताइए पटापट सभी बताइए आईए जन संक्या आज का लागडाउन में कुछ जादा बढ़ी है आप लोग को पता है ना चलिए बताइए 5000 थी कितना थी 5000 थी और यह बढ़ करके हो गई 5500 तो आप बताइए कि कितना परसेंटेज की ब्रिद्धी हुई है जब आप दीजिए आई यह बात करते हैं सबसे पहले तो यह देखिए कि आखिर यह बढ़ा कितना है तो भाईया 5000 और यह पच्पंसो यानि बढ़ा है कुल मिला के 500 तो कितना बड़ा है 500 बड़ा है आपको यह देखना है वह 5000 का कितना परसेंट है तृमरीन का बहुत एक तो भाइन निकालना यह मालो कि ऐ परसेंट है चलो हमने माल लिये परसेंट है ऐसे यह भी होगा एक परसेंट है कितना कि क्या निकालना था लेकिना में आफ जार का एक परसेंट मैंने माना है कितने का ला जार कर पानषा जार गुड़े एक परसेंट दराबर 500 क्यों अज़े चलेगा ना ऐसे हो सकता है कि नहीं हो सकता है न चलो करके देखते हैं ऐसे जुगाड़ लगता है कि नहीं आपने माल लिया ए परसेंट है तो ए अपान यह हो जाएगा 100 बराबर 500 बहए दो 0 से 2-0 कट गया इससे हो कट गया तो क्या बचा यह 5 ए बराबर 500 यह बराबर पांच सो बट्ट पांच I am the artist I am gone जो गए से टो कई सेकफ्वरबड गए मिनट एक मिनट अच्छा यह पाँची शार था यह पो यहाँ प्र हंपर त act चुड यहां पयार खाथ EL ठीक है तो कोई घड़बर नहीं है तब कंभी अ ही नहीं सकता है यहां पर एक आयगा बूलना मत यहां पर यहां पर यहां पर यह दूल दिक्कत नहीं किसी को निताली सिंग बिल्कुल सही है बहुत अच्छे रंजना सिंग बेरिगूड अमीत जी बहुत अच्छे भाई देखो आप लोग कलास को लाइक निकर रहे हो इसी वज़ा से 100 से जादा बच्चे नहीं होते हैं ये बहुत दुख की बात होती हैं अंदर से आतमा बहुत दुखी होती हैं बुकार भी रहता बिमार भी रहते हैं किसी भी तरह फे हीलते डोलते हैं माल आते हैं फिर भी आप लोग नहीं सुनते हो क्लास को लाइक सेर करते नहीं आप लोग सब्ता में तीन दिन यह क्लास होती है तो मुआर मंगलवार और बुधवार को है ना अबकी बार दो दिन तो आम भीमारी में निकल गए एक दिन बचा कि इस तरह से आप लोग इस प्रकार के सारे कुश्चन कर लेंगे कि इनको कोई इंक्वारी करना नीचे नंबर है उस पर संपर करें नीचे नंबर है और यह फौन सब हमारे पास रखें इनको में साइलेंट करना पड़ेगा काट काट के नहीं तो यह भहीने संपर करने लगेंगे है रुख जा एक मिनट भाई एक मिनट चलिए अब आप लोगं तुनिये कुछ और कि कितना हो गया यह पताईए पचास आज ससंख्या 50- एक यह पारा सो का कितना पार्दियत है इस कम पचास फिर्म लारा पर्च्छात है जल्दी बताइए फटाफट आगे बढ़ें जल्ने जल्दी से मैं बताता हूं कि यूद्य को भीगो के मिटाना पड़ता है फिर पोचना पड़ता है फट्रंडी कमाईना लिखताने पचास बाराज़ां करेंगे कोई छेसों बता रहा है कि अधनि कहां से गिरें यह सब बाराज़ां कितना परफिंट है हम मानते हैं कि यक्स परफिंट है क्या 12-100 का 1 x% हम मान लेते हैं कितना है 50 यह मान के चलते हैं क्योंकि हमस्ता आये आईए और यह लोग कुछ्चन ही नहीं समझ बात हैं मैंने पूछा कि चुप 50 है संख्या 50 वह 12-100 का कितना परसेंट है यह सोच रहे हैं कि बारा सो का मैं 50% पूछ रहा हूं विकिन की बुद्धिया ना उल्टा नहीं चलती सिद्ध चलती है यह बारा सो का यक्स पर फिंटेज हटेगा सो से भाग हो जाएगा तो जीरो से दो जीरो कट जाएगा का का मतलब होता है गुड़ा तो कर लो पचास तो कितना आयागा यह कुछ गड़बड हो जा रहाएगा कर लेते हैं तसमलों में जाएगा यक्स बराबर यह 50 बारा इसको पहले तो आप इसे काट सकते हो आ जो ही से कटेगा उसके बाद वारा कटे relationships दो से मत काट इसे इसे डार्टली बारा से भाग करो आ फान रहेगा भाग करके बताओ कितना आएगा और हाँ एक चीज और इतना भी आएगा ना उसे हम फिर से परमाडित करेंगे कि वो सही एक गलत है तो पचास बटे बारा आईए भाग करके देखते हैं यह बारा चोक अरतालिस प्रटाने पाया दो उपर दसमलों बढ़ा के जीरो उतारा तो बारा एक कम बारा उटाने पाया आठ जीरो बारा चंग बाहत्तर आठ जैनी फोर पॉइंट वन सिक्स पर फेंट आया संथिंग अना दो अंक में अगर ले जाए तो हुआ है कि समझ में आया ना यह सकते हैं की जो बारा सो है उसका फॉर पॉइंट वन सिक्स परसेंट पचास है लेकिन यह हंड़・प परसेंट सही नहीं है एकुरेट यह लिग कि यह भाग पूरी तरह से कटा नहीं है अभी और जा रहा है तो फिर फिर उतारेंगे फॉर प होगा कि यह आप इसे 67% लिख सकते हो एक बात में अगर बोले हैं से तीन अंक में तो यह ज्यादा सही माना जाएगा ठीक है अब आई यह हम आपको बात बताते आगे अगे अगर आप इसका 1200 का 4.167% निकालें तो कितना आता है पचास के लगभग आ रहा कि ने निकाल के देखो पचास आ जाएगा निकाल के देखना ठीक है पचास के लगभग में एकदम आ जाएगा थोड़ा कुछ पॉइंट का चाहिए डिफ्रेंस है नहीं तो आ जाएगा इसका मदलब यह सही है अभी को समझ में आया ना आया समझ में करना यह बहुत गजब लगा बिलकुल गजब लगेगा बहुत कुछ सीखने को मिल गया होगा जो लोगों ने पूरा कलास देखा होगा वो परफेंटेज का सारे कांसेप्ट सीख गए होंगे आप एससी का पर इच्छा देना है परतिसत के सारे इंपॉर्टेंट जो बेसिक न्यू है ना मैंने सब करवा दिया इसमें है तो डियलेड के लिए यह लेकिन यह सब के लिए है ठीक है एक और बताईए अच्छा इसी में अगर मैं ऐसे बोल दूं संख्या चालिस जो है वह 1200 का कितना प्रतिसत है यह तो बड़ा आसान है क्योंकि सीधा-फिधा कट जाये गई है इसको बताओ भाई हाँ अभी बहुत पीछे चल रही हूँ आप कोशिस करते रही है कोई बात नहीं बहुत अच्छे साथियों बहुत अच्छे बेरी गुड अच्छा लगता है काफी आप लोग ट्राइब कर रहे हो इसका अंसर आप लोग बता देना आगे बढ़ते हैं कि एक सोबीस को यह तो पिछले बार बताया था अब बताईए को इस चने का और बताईए एक सोबचास को कि इसका को इसका कोई जबाब बताएगा क्या कि विप्यातिवारी अच्छेहा बर्मा रंजना सिंग पताईए एक सोबचास को कितना परफ्रेंट कम करें क्यों इसको करने का दो तरीका है कि एक मिलन मिसरा हैं बहुत तडप रहें विचा रहें नीचे नंबर चल रहा है बोल रहा हूं बाबू उसी पर संपर कर लो और हमारी कलासें इस समय आफ लाइन नहीं है करोना टाइम में सब बंद है लेकिन यह मार चट पढ़ाए जा रहे हैं आई यह देखें एक सोबचास को कितना परफ्रेंट कम करें इसको करने का पहला तरीका यह है कि हमें यह पता है कितना बचाना है असी बचाना है यानि हमें सत्तर घटा देना है यानि इनका यह भी एक कुश्चन है कि एक सोबचास का कितना परफ्रेंट सत्तर है कि 150 का कितना परफेंट सत्तर है एक तो यह कुश्चन बन सकता है एक कुश्चन ऐसे भी बन सकता है कि कितना परसेंट कम करें आप इस पे लिख सकते हो माना एक सपरसेंट कम करें और एक सपरसेंट घटा के भी बराबर उतना कर सकते हो दोना तरीके से कर सकते हो ना ना हम अम लोग भूम इसी तरीकेसे कर लेंगे आप यहां पर समझ लो गूलो हम ऐसे करते हैं कि एक सो पचास का वांते हैं कि यक्स पर फिंट कितना सथर अब इसे मतराओं गा नहीं भराई भंदाराओं पूरा आप लोग करोगे इसको करके यक्स का मान निकालके अपना उत्तर निकालके रख लो बस अबी कर लोगे ना किसी को कोई मुसीबत कोई परिसानी नहीं न सभी कर लेंगे चलिए कर लीजिए इस्क्रीन आपके सामने है आप देखिए लिखिए समझिए आज आपका यह पर्सेंटेज का अध्या भी खतम हो गया हूं कि समलो वाला टॉपिक हम ले करके चले थे वह भी होई गया है थोड़ा सा और बता देते हैं यह बताईए कि 0.015 कि पर्सेंटेज में बताईए कितना आएगा जब आतीजिये फटाफट कितना आएगा देखिए जो लोग आफ लाइन कलास के लिए परिसान है देखो भाई अगर सिर्फ पढ़ने का उद्देश से है तो आनलाइन ठीक है बाकि अगर मिलना उलना है थोड़ा मौज मस्ती करना है थोड़ा देखना दिखाना है तो फिर होता है कर दुभार कोई टी Church जल्दी रिवीजन कर रहाएगा नहीं दुभार अप्लाइन में क्या है दूबले कि दिखने वाला है नकोई सो खतम हो गई कि luck को ढखत नहीं है कि 10 वह को दिक्कत नहीं समख में आ रहा है को कि सर्माने की बात भी नहीं है अब कलास में ना समझ में आया तो Jake Scott कई से पूछोगे राओ को कीजिसे प्पूछ होगे कि इतना चोटा नहीं रहा है को अले ना थर है आन अद प् смотр किक ना कि इसका मान आप लोग बता लेंगे पर्षेंटेज में बदलना है कि सबसे पहले आप 10 हमलों हटाओगे 1000 से भाग करोगे क्योंकि तीन अंक पर 10 हमलों है पर्षेंटेज में बदलना था इसलिए 100 से गुड़ा करोगे आप दोजीरो से दोजीरो कट गया 1.5 पर्षेंट आएगा इस दसमलों में आएगा न हम आहिए चाहिए इसे और आगे हल कर लो थोड़ा और छोटा हो जाएगा बाकि दसमलों में आएगा इस तरह 15 पर्षेंट नहीं आएगा 15 पर्षेंट नहीं है इसे आप इतना और भी कर सकते हो 15 पटा 10 पर्षेंट इसे आई से काड़ पीट लो तो पांत यहीं 15 पांदुन दस आप तीन बटा 2 पर्षेंट लिख सकते हो भिन के रूप में रहेगा वह दसमलों डारेक्ट है बस दोनों में से कुछ भी लिख सकते समझ में आया ना अभी कुछ समझ में आया तो मुझे लगता है कि आज का क्लास्क ओबर करते हैं कि अधिक क्वेश्चन और बताईए 500 रूपए का तीन वर्स का बारा पर्सेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारन ब्याज ग्यांत कीजिए कि अभी पढ़ाया गया कहीं कि यह जो क्वेश्चन मैं बोल रहा हूं अभी इसके पहले भी करवाया था क्रेविक्रे मुल्ले वाला यह 2018 में यूपी डियलेड में पूछे गये हैं कि एक और लिख लीजिए 2018 में डियलेड में आया हुआ कुष्चन है तुनिए राकेश ने 65% अंक हासिल किये हैं अपनी वारसिक परिक्षा में यदि पूढांक 500 रहा हो तो राकेश ने कितने नंबर हाफिल किये पताईए 2018 में पूछा गया प्रस्न है कि एक बचवा है जिसने 65% मार्क्स हासिल किया है माइक्सिमम मार्क्स अगर 500 था तो वो कितने नंबर पाया है पताईए कोसिस करिए यह कुष्चन परिक्षा में आया हुआ था परिक्षा में आया हुआ प्रस्न है असेफू एंजल की गुड़नाइट चलो बता ले ना और चक्रब्रदी ब्याज और यह साधारण ब्याज वाला कुष्चन भी पूछा जाता है परिक्षा में आप लोग कहेंगे सिलेबस में तो है नहीं सिलेबस में कुछ चीजें नहीं है लेकिन बेसिक मैथ का परिक्षा में पूछ लिया जाता है तो आपको आना चाहिए ठीक है आज की कलास यहीं पर बंद होगी यह कलास अपता में तीन दिन यूटूब पर होती है सोमवार मंगलवार और बेड़नस डे यानि बुदवार ठीक है सिर्फ तीन दिन लाइब होती रात दस से ग्यारा बजे तक आप चाहें तो सातों दिन हमें लाइब देख सकते ह जिसके लिए आपको पीवी आरे स्टडी आप डाउनलोड करना पड़ेगा अप्लिकेशन में जा करके हमें सातों दिन आप देख सकते हैं उसमें आप यह लट का फॉर्स समेश्टर कोर्स इंडॉल करेंगे ठीक है कोई डाउट है कोई प्रॉब्लम है नीचे नंबर चल र लिए नहीं तो फिर बहुत बहुत धन्यवाद दिल की घाराईयों से थांक्यू जो आप लोगों ने हमें पूरे एक गंटे देखा